नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में yes bank स्टॉक को डिस्कस करेंगे और Yes bank के साथ ही Suzlon एनर्जी के लेवल को भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि उसमें एक ब्रेकिंग खबर है। Yes bank में बड़े क्वेरी ये है कि सर इस समय क्या करूं? मैं कह रहा हूं कुछ मत करो, अगर ऑलरेडी इन्वेस्टेड है तो होल्ड करो, लेकिन अगर फ्रेश बाइंग की सोच रहे हो तो बिल्कुल इस स्टॉक को इग्नोर करो। और एपिसोड में आगे बढ़ें इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। Yes bank का वॉल्यूम आज लगभग 12 करोड़ का यहाँ देखेंगे, जो रिसेंट का लगभग सेकेंड थर्ड हाईएस्ट के आसपास का दिख रहा है। इसके अगर डिलीवरी देखें तो ठीक है, 50% के near around, but trend is missing from last six month. Update देखेंगे तो सभी कॉमनली अपडेट है, इन्वेस्टर मीटिंग को लेकर के, कुछ कोलैब को लेकर के, और टेक्निकली अगर मैं आपको दिखाऊं वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट तो मेरी बातों को थोड़ा सीरियसली समझेंगे अगर आप बाजार में सीरियस हैं। मैंने कल भी यही कहा था कि इस समय ये स्टॉक अपने सपोर्ट पे है, हो सकता है कि यहाँ से एक रिवर्स लेके 24 6 26 जैसा लेवल दिखे। तो अगर यहाँ 21 जैसा एसएल को लेकर के आप थोड़ा ट्रेड करना चाहते हो ये ट्रेंड लाइन के लिए, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस बनेगा, यहाँ देखोगे तो शॉर्ट टर्म में आप एक प्ले कर सकते हो, ठीक है, 26 27 जैसे लेवल के लिए। लेकिन जब तक 28 का वीकली टाइम फ्रेम का ब्रेकआउट नहीं होगा, बड़ा ट्रेंड एक्सपेक्ट नहीं करेंगे, ना ही एवरेज करो ना ही फ्रेश बाइंग करो, इस चीज़ को समझो, ये स्टक जोन है। और Suzlon में आज खबर ये आई कि Suzlon को जो है लार्जेस्ट विंड एनर्जी इंडिया का जो है ntpc के तरफ से एक बड़ा ऑर्डर मिला, 1166 मेगावाट का ntpc के तरफ से एक बड़ा ऑर्डर मिला, जिसको लेकर के एक बड़ी खबर ट्रेंड हुई। तो खबर ठीक है, ऑर्डर ठीक है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि थोड़ा इस समय टेक्निकल तो एक बार देखो कि आखिर Suzlon क्या कह रहा है, Suzlon क्या कह रहा है वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। Suzlon ऑलरेडी एक बड़ा ट्रेंड दिखा हुआ है, अब ये रिट्रेसमेंट के लिए है। अब यहाँ डेली टाइम फ्रेम पे करो तो Suzlon एक डाउन ट्रेंड चैनल बनाया, यहाँ से देखो ये एक डाउन ट्रेंड चैनल बना, अब ये एक ट्रेंड लाइन है। ऐसे में मिनिमम मुझे लगता है कि 78 को ब्रेकआउट होने दो, फिर एक ट्रेंड एक्सपेक्ट करना। और ये सपोर्ट मुझे लगता है 64 और 50 के आसपास का होगा, तो थोड़ा कॉशन रहो, न्यूज के चक्कर में आकर के फंसना मत।